हेलो गाइस, आपका स्वागत है Max Anime Explainer के इस नए वीडियो में। इस सेकंड एपिसोड को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा दोंगजून आखिर कहाँ से आया है और ये चैंग सिटी में कैसे फंस गया था। दोंगजून बिलोंग करता है बाई फैमिली से, जो कि इस पूरे कॉन्टिनेंट में यानी कि पूरे वर्ल्ड में नंबर वन फैमिली है। बाई फैमिली के हेड का नाम है जेंजी, जो कि हमारे दोंगजून के ग्रैंडफादर हैं और दोंगजून के फादर एक पीएलएस कुंफू मास्टर हैं और उसकी मॉम जो है वो वोंग फैमिली के हेड की बेटी है, यानी कि इसका जो बैकग्राउंड है वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। अगर हमारे यंग हीरो को मार्शल आर्ट में कोई इंटरेस्ट नहीं होता है, इसलिए वो अपनी बाई फैमिली से भाग जाता है और भाग करके कई हज़ार किलोमीटर दूर चाई शैंग सिटी में आकर के वाइन की शॉप खोलता है, क्योंकि इसे मार्शल आर्ट में तो कोई इंटरेस्ट नहीं होता बट वाइन में बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्ट होता है और ये एक बहुत ही अच्छा वाइन मास्टर होता है। मगर यहीं पे ये बेचारा आकर के फंस जाता है दो फैमिली के बीच में और इसे ज़रा सा भी नहीं अंदाज़ा होता है। पहली फैमिली होती है गू और दूसरी फैमिली होती है यान, और यान फैमिली ये सोचती है कि ये जो बंदा लीकर शॉप खोला हुआ है चाईसैंग सिटी में वो गू फैमिली का मेंबर है, यानी कि डॉन जून, और इसी मिसअंडरस्टैंडिंग में वो बेचारा यहाँ पे पिस जाता है। वो बेचारा लाख कहता है सबसे कि मैं बाई फैमिली का यंग लॉर्ड हूँ, बट उसकी बात कोई भी नहीं मानता है, क्योंकि बाई फैमिली पूरे वर्ल्ड में सबसे नंबर वन पे थी और उसका लॉर्ड भला यहाँ पे आकर के छोटी सी सिटी में एक लीकर की शॉप क्यों खोलेगा। और उसके साथ में यानी कि दोंगजून के साथ में जो बंदा आया हुआ रहता है उसका नाम होता है चैन फैंग, वो एक अनाथ होता है। इसकी स्टोरी जो है वो लास्ट में मैं आपको बताऊंगा। और ये चैंग फैंग इसका बेस्ट फ्रेंड होता है डोंगजून का और इसको इसके घर से भागने में भी काफ़ी हेल्प वो करता है और उसे प्रोटेक्ट भी करता है। जैसा कि दोंगजून को कोई मार्शल आर्ट नहीं आती है सिवाय वाइन बनाने के, बट इसका उल्टा चैन फैंग बहुत ही अच्छा मार्शल आर्टिस्ट होता है और वो अपने स्पीयर से अच्छे अच्छे को धूल चटा देता है। ये स्टोरी है हमारे दोंगजून की। आगे चल के बारी बारी इसमें इतने सारे कैरेक्टर हैं, उनकी अलग अलग सी स्टोरीज हैं, मैं उसे धीरे धीरे करके डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा, क्योंकि अदर्स चैनल्स पे मैंने देखा है इस सीरीज़ को बहुत ही गलत तरीके से एक्सप्लेन किया गया है, जो कि ये सीरीज़ वाकई में बहुत ही ज़बरदस्त है। बिना देर के इस एपिसोड को स्टार्ट करते हैं, द यंग ब्रेव मास्टर। तो इस एपिसोड में हमें दिखाया जाता है कि गू फैमिली का सीन, जहां पर गू फैमिली का यंग मास्टर तीन महीनों से लगातार वाइन पिए जा रहा होता है, क्योंकि उसके भाई की फर्स्ट एपिसोड में डेथ हो चुकी होती है। इस गम में वो लगातार वाइन पीता जा रहा होता है और तभी वो फैमिली का सर्वेंट सूली कहता है, यंग मास्टर प्लीज आप इतनी वाइन मत पिए वरना आपकी तबीयत और भी ज़्यादा ख़राब हो जाएगी। इस बात को सुन करके गू फैमिली का यंग मास्टर जिसका नाम होता है लिंग, वो कहता है कि प्लीज़ सुलिंग मुझे मत रोको, मुझे मेरे भाई के साथ उस दिन चले जाना चाहिए था, अगर मैं उसके साथ जाता तो मैं उसे बचा लेता। और तभी वो पास्ट का वो सीन याद करता है जब वो अपने बड़े भाई से कह रहा होता है कि भाई क्या मैं इस सफ़र में आपके साथ जा सकता हूँ, मगर उसका बड़ा भाई ये कह के मना कर देता है कि तुम अभी छोटे हो, नेक्स्ट टाइम मैं तुम्हें पक्का अपने साथ में लेकर के जाऊंगा। और तभी हम देखते हैं सूली वहां पे आ जाता है और कहता है कि यंग मास्टर लिंग, मैं आपको एक खुशखबरी देना चाहता हूँ, आपको बाई सिटी के हॉल ने आपको 8 यंग मास्टर की रुचि में शामिल कर लिया गया है, आज से आप उन 8 यंग मास्टर में से एक होंगे। ये सुनकर के लिंग का बड़ा भाई वुजियांग काफी खुश होता है और उसे बहुत ज्यादा प्यार करने लगता है। तभी लिंग कहता है ब्रदर प्लीज मुझे इतना बुली मत करें। और ये सोच करके वो प्रेजेंट में बहुत ज़्यादा रो रहा होता है और कहता है कि उस दिन मेरा सीनियर ब्रदर कितना ज़्यादा खुश था जबकि मैं इस बाई हॉल के दौरान सेलेक्ट कर चुका था एज एम्परर यंग मास्टर के तौर पे। काश मैं उस दिन अपने भाई के साथ उसके साथ चला गया होता। और ये कह करके वो और वाइन पीने लगता है। तभी सूली कहता है यंग मास्टर प्लीज़ आप अपने आप को दोष मत दे, वरना आप अपनी तबीयत खराब कर लेंगे। अभी फ़िलहाल के लिए आपको गू फैमिली को हैंडल करना है क्योंकि अब आप ही बचे हैं गू फैमिली को हैंडल करने के लिए। तभी गुलिंग खड़ा हो जाता है और कहता है कि भला मैं जब अपने भाई को बचा नहीं पाया तो मैं गू फैमिली को कैसे बचाऊंगा। और ये कहकर के वाइन को पटक के फोड़ देता है और गुस्से में सूली को देखने लगता है। और तभी हम देखते हैं यहाँ सीन शिफ्ट होता है, डोंगजुन और चैंग फैंग छुपते छुपते दीवार को कूद करके फाइनली वो फैमिली के मेंशन में घुस जाते हैं। और वो लोग जैसे ही अंदर आते हैं चैंग फैंग तो एक पेड़ के पीछे जा करके छुप जाता है, मगर हमारा डोंगजुन वो तो राजा की तरह वहां पे वॉक करते हुए सीधे पवेलियन के अंदर जाने लगता है। और चैंग फैंग कहता है भाई जल्दी से आके मेरे पास छुप जा। वो बेचारा सोचता है कि उसके पीछे डोंगजुन आ रहा होगा, मगर डोंगजुन तो अभी भी उसी ख्याल में होता है कि आखिर वो बंदा जो ऊपर से नीचे आया था वो गायब हुआ तो हुआ कैसे। और ये कह करके वो सीधा उस पवेलियन के अंदर जा रहा होता है। और तभी चैंग फैंग उसे देख लेता है और कहता है ये घोचू अपने भी मरेगा और मुझे भी मराएगा, तू गधा कहाँ जा रहा है। ये कह करके वो तुरंत डोंगजुन का हाथ पकड़ के नीचे खींच देता है और डोंगजुन धड़ाम से नीचे गिरता है और कहता है कि यार देख करके तुझे पता है ना मैं तेरी तरह इतना स्ट्रांग नहीं हूँ। तभी डोंगजुन से चैंग फैंग कहता है कि तुम पागल हो गए हो, तुम सीधा अंदर कहाँ जा रहे थे, लगता है तुम हम दोनों को मरवाओगे। तभी डोंगजुन कहता है कि भाई मैं सोच रहा हूँ कि, तभी चैंग फैंग कहता है चुप हो जा, बेहतर यही होगा। अभी हम यहाँ पे देखते हैं कि आगे क्या होने वाला है और वो बंदा कहाँ है, अगर तुम्हारी ऐसी हरकत रही ना तो हम लोग पक्का मारे जाएंगे। मगर तभी डोंगजुन कहता है अरे मैं ये कह रहा हूँ वो गायब हुआ बंदा आखिर गया कहाँ।
मुझे वो नज़र नहीं आ रहा, मैं इसी चीज़ में कंफ्यूज हूँ। और वो दोनों ही वहाँ पे पेड़ से झांकने लगते हैं और तभी उस मिस्टीरियस से बंदे की वहाँ पे एंट्री होती है और वो काफ़ी टशन में वहाँ पे आता है। जैसे जैसे वो अपने कदम को आगे बढ़ाता है उसकी बॉडी धीरे-धीरे विजिबल होने लगती है और ये देख करके दोंगजून और चैंग फैंग दोनों ही एकदम हैरान हो जाते हैं कि आखिर ये क्या हो रहा है, ये बंदा धीरे-धीरे विजिबल कैसे हो रहा है, अभी तक तो ये यहाँ नहीं था। और वो धीरे-धीरे करके पूरी तरीके से विजिबल हो जाता है और गू फैमिली के मेंशन के गेट के सामने आके खड़ा हो जाता है। उसे देख करके सूली एकदम भड़क जाता है और कहता है तुम कौन हो, वहीं रुक जाना, अगर तुमने एक कदम भी आगे बढ़ाया तो मैं तुम्हारी जान ले लूंगा। ये सुन करके वो मिस्टीरियस सा बंदा कहता है क्या तुम लोग अपने गेस्ट को इसी तरीके से ट्रीट करते हो? फिर वो मिस्टीरियस सा बंदा सूली से कहता है कि अपने लॉर्ड से कह दो कि उनसे मिलने के लिए गेस्ट आया है डार्क रिवर सेक्ट से। और ये कह करके वो सूली की ओर देखने लगता है और वहीं पे रुक सा जाता है। और यहीं सीन शिफ्ट होता है और हमें दिखाया जाता है दोंगजून और चैंग फैंग का। चैंग फैंग कहता है डार्क रिवर, तभी दोंगजून कहता है अबे यार ये कौन सी रिवर होती है काली घटा वाली, मैंने तो ऐसी रिवर का नाम भी नहीं सुना, ये पागल है क्या या इसको कोई दौरे वोरे चढ़े हैं। इसका ये बात सुन करके चैंग फैंग कहता है तू चुप हो जा, सच में तू हम दोनों को मरवाएगा, इतना तेज कौन बोलता है, हम यहाँ छुप करके चोरी से आए हैं। और तभी चैंग फैंग बोलता है कि ये डार्क रिवर एक एशियन ग्रुप है और ये ग्रुप इतना ज़्यादा निर्दयी है कि वो चंद मिनटों में किसी को भी कहीं पे भी जान से मार सकता है। इसकी पावर अपार है और इसके सामने कोई भी नहीं टिकता है। और साथ में मैं तुम्हें एक बात और बता दूं कि इस डार्क रिवर सेक्ट को आज तक कोई नहीं देख पाया है, यानी कि बाहरी इंसान, और ना जाने इस चैंग सैंग सिटी में और कितने राज दफन है। और यही सीन शिफ्ट होता है और हमें यान फैमिली के उन सोल्जर का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर मोटू कहता है कि काश हम उस वाइन शॉप वाले को कूट पाते, मगर मास्टर ने हमें रोक दिया। तभी दूसरा बंदा कहता है जो भी कहो वाइन तो लाजवाब थी ही, मगर कुछ दिनों में ही हम इस पूरे के पूरे चैंग सैंग सिटी पे कब्जा कर लेंगे और हमारी यान फैमिली का राज होगा। तभी उसमें से एक बंदा कहता है जो कि दोंगजुन को वहां पे आंख मारा था, वो पतला सा बंदा कहता है कि सीनियर आप यहाँ क्या बात कर रहे हैं, क्या सच में यान फैमिली पूरे चैंग सैंग सिटी में कब्जा कर लेगी? हाँ तुमने सही कहा, यान सिटी इस पूरे के पूरे चैंग सिटी पे बहुत जल्द कब्जा कर लेगी, गू फैमिली का नाम और निशान मिट जाएगा और तुम टेंशन ना लेना, मैं तुम्हारी पूरी प्रोटेक्शन करूंगा। तभी वो दूसरा बंदा कहता है सीनियर आपका बहुत बड़ा उपकार कि आप लोग मेरी प्रोटेक्शन करेंगे। तभी वो सब कहते हैं कि तुम जैसा कि इस ग्रुप में नए आए हुए हो इसलिए हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम अपने जूनियर की प्रोटेक्शन करें। तभी वो बंदा खड़ा हो जाता है और कहता है कि मैं तो इतना अच्छा नहीं हूँ कि मैं आप लोग को रीपे कर पाऊँ, मगर मैं पूरी कोशिश करूँगा कि मैं आप लोगों को रीपे कर पाऊँ। और वो वहाँ पे घूमने लगता है और कहता है कि वक्त आने पे मैं आप लोगों के लिए ये कर दूँगा, मैं आप लोगों के लिए वो कर दूँगा। और ऐसी लंबी लंबी वो छोड़ रहा होता है और कहता है कि मैं तो आप लोगों को अपने सर पे बैठाना चाहता हूँ, आप लोग तो महान है कि इस जूनियर को आप लोग प्रोटेक्ट करने की बात कर रहे हैं, मैं तो धन्य हो गया। तभी मोटू कहता है भाई तू शांत हो जा, बस कर बस कर, हम यहाँ पे समझ चुके हैं कि तू क्या कहना चाहता है, तू बस बैठ जा यार। और ये कह करके वो अपने साथियों को भी देखने लगता है और सबसे ये कहलवा देता है कि भाई सब ये कह दो कि सबके सब समझ चुके हैं ये क्या कहना चाहता है, वरना ये ऐसे ही हम लोगों का दिमाग खाएगा। और सबके सब यही कह देते हैं। और तभी वो जो पतला सा बंदा खड़ा था वो अपना पेट पकड़ के वहाँ पे चिल्लाने लगता है, कहता है लगता है आज तो मेरा पेट खराब हो चुका है। और ये कह करके वो अपने पेट को बहुत तेजी से पकड़ने लगता है। तभी मोटू खड़ा हो जाता है, कहता है भाई तुझे क्या हुआ? तभी वो पतला सा बंदा कहता है कि लगता है आज मेरी पिछवाड़े की मशीन बहुत तेजी से स्टार्ट होने वाली है, मुझे यहाँ से जल्द से जल्द जाना होगा। और वो अपना बम पकड़ के वहाँ से भागने लगता है और झाड़ियों के बीच में जा कर के वहाँ पे हल्का होने लगता है। और उसके साथी कहते हैं तुम जाओ, हम यहाँ पे तुम्हें प्रोटेक्ट करेंगे, कोई भी उस झाड़ी के पीछे नहीं आएगा। और वहाँ पे वो हल्का हो जाता है और जब वो अपने कपड़ों को टाइट करता है तो कहता है ये यान फैमिली के कपड़े इतने टाइट क्यों होते हैं? और यहाँ पे हमें समझ में आता है कि ये बंदा कोई यान फैमिली का सोल्जर नहीं कोई और है। और तभी उसे एक मिस्टीरियस सी बर्ड की आवाज़ आती है और वो आसमान में देखता है और उसे देख करके दो सेकंड के लिए वहीं पे रुक जाता है और तुरंत वहाँ पे एक लंबी सी जंप लगा के सीधे उस बर्ड को पकड़ लेता है। उस बर्ड में इसी के लिए ही कुछ मैसेज लिखा होता है इसकी सेक्स से। और ये बंदा हमें यहाँ क्लियर हो जाता है कि ये जासूसी करने के लिए यहाँ पे आया होता है। और तभी वो उस बर्ड को पकड़ करके उस लेटर को निकालता है और उसे पढ़ने लगता है। इसके बारे में हमें बिल्कुल नहीं बताया जाता है और इसमें चाइनीज़ में लिखा होता है तो हमें घंटा नहीं समझ में आता है कि ये लिखा क्या है। तो उस बंदे को एक हल्की सी आवाज़ आती है और उस आवाज़ को सुन करके वो तुरंत अपने आप को कोने में छुपा लेता है और वहाँ पे गहरी गहरी सांस लेने लगता है। और तभी हम देखते हैं मैनेजर जियाओ वहाँ से गुजर रहे होते हैं। उसे देख करके वो बंदा कहता है फाइनली मैं बच गया। तभी हम देखते हैं कि मैनेजर जियाओ के साथ में वो यंग लेडी यानी कि यान फैमिली की यंग लेडी भी होती है और मैनेजर जियाओ उसके पीछे पीछे उसे प्रोटेक्ट करते हुए जा रहे होते हैं। और तभी वो बंदा कहता है कि मेरा यहाँ पे आना कोई व्यर्थ नहीं हुआ, अच्छा हुआ कि मैं यहाँ पे आ गया और टाइमली मैं यहाँ पे खुद को हाइड कर लिया, वरना आज तो मेरी बैंड बज ही जाती। और यहीं फिर से सीन शिफ्ट होता है और हमें गू फैमिली के मेंशन का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे गू फैमिली का यंग मास्टर लिन सीधा बाहर आकर के उस मिस्टीरियस से डार्क रिवर सेक्ट के बंदे के ऊपर अटैक कर देता है और कहता है कि अगर तुम मुझसे मिलना चाहते हो तो तुम्हें ये प्रूफ करना होगा कि तुम इतने वर्दी हो। तभी वो मिस्टीरियस सा बंदा अपने ऑरा को रिलीज करता है और अपनी छतरी से कुछ शॉट्स को बाहर निकालता है। एक शॉट सीधे भाई दोंग जॉन के चेहरे के बगल से गुजरती है और वो कहता है, ये दुष्ट मार्शल आर्टिस्ट ये कभी अपने आसपास लड़ने से पहले नहीं देखते हैं कि इनके बगल में मॉर्टल्स भी होंगे। ये जब देखो तब फाइट करना स्टार्ट कर देते हैं, मुझे तो इस चीज़ों से नफरत है। ये कह करके वो चैंग फैंग के कंधे पे हाथ रख के बच्चों की तरफ वहां से झांकने लगता है। तभी चैंग फैंग कहता है, मेरे भाई तू चुप हो जा, यहाँ पे ज़रूर कोई बहुत बड़ी फाइट होने वाली है, क्योंकि ये डार्क रिवर का जो बंदा है ना मुझे बहुत पावरफुल लग रहा है। तभी चैंग फैंग कहता है, ये काली नदी कहाँ बहती है, पहले तो मुझे ये कोई समझा दो। ये कह करके चैंग फैंग का वो दिमाग खा रहा होता है, मगर चैंग फैंग उन दोनों की फाइट को देख रहा होता है। और यहाँ पे गू फैमिली के यंग मास्टर लिंग और डार्क रिवर सेक्ट के उस बंदे से फाइट हो रही होती है। तभी डार्क रिवर सेक्ट का बंदा कहता है, मैं यहाँ पे सिर्फ तुम्हें अपने सेक्ट में शामिल करने के लिए आया हूँ और कुछ नहीं। इस बात को सुन करके यंग मास्टर गुलिंग कहता है कि अगर तुम मुझे चाहते हो कि मेरी फैमिली तुम्हारे सेक्ट में शामिल हो जाए तो तुम्हें ये प्रूफ करना होगा कि तुम लोग इतने वर्दी हो, तुम लोग जियान फैक्शन पैलेस में शामिल हो सको और अपना नाम दर्ज कर सको। इस बात को सुन करके वो डार्क रिवर का बंदा कहता है, अगर ऐसा ही है तो मैं तुम्हें हरा करके ही ये प्रूफ करूंगा। और तभी गू फैमिली का यंग मास्टर लिंग भी कहता है, तो देर किस बात की है, स्टार्ट करो। तभी डार्क रिवर का बंदा कहता है, मुझे मत कहना कि मैंने तुम्हारे खिलाफ काफ़ी सख्ती बरत दी, क्योंकि अब मैं तुमसे सीरियस होकर के फाइट करूंगा। और ये कह कर के वो आसमान में एक लंबी छलांग लगाता है और अपने चारों तरफ कई सारी थंडर रेन मल्टीपल स्वॉर्ड को समन करता है और सीधे वो फैमिली के यंग मास्टर की ओर पॉइंट करके कहता है, लो अब तुम इसका मजा चखो। और जैसे ही वो सारी स्वॉर्ड गू फैमिली के यंग मास्टर के पास जाती है, वो बंदा लिंग तुरंत उन सारी की सारी स्वॉर्ड्स को डॉज करने लगता है। और तभी वो डार्क रिवर का बंदा जैसे देखता है कि उसने सारी की सारी स्वॉर्ड को डॉज कर लिया, वो अपनी स्वॉर्ड को फिर से वापस बुला लेता है और एक रेन थंडर स्टॉर्म को परफॉर्म करता है और अपनी सारी स्वॉर्ड को अपने चारों ओर घुमाने लगता है और कहता है कि अब तुम इससे बच के दिखाओ। और तभी हम देखते हैं कि गोलिंग इस अटैक को बहुत ही शानदार तरीके से खड़े होकर के देखता है और जैसे ही वो सारी स्वॉर्ड उसके करीब आती हैं, वो उन सारी की सारी स्वॉर्ड को बहुत ही शानदार तरीके से डॉज कर लेता है। और जैसे ही वो डॉज करके खड़ा होकर के आसमान में अपनी नज़र को घुमाता है तो वो देखता है कि आसमान में ऑलरेडी कई सारे फॉर्मेशन बन गए हैं जो कि स्टार्स की तरह हैं। ये देख करके वो तुरंत अपनी स्वॉर्डमैनशिप यानी कि अपनी मार्शल स्पिरिट को समन करता है और इस मार्शल स्पिरिट को देख करके सब एकदम हैरान हो जाते हैं, क्योंकि ये मार्शल स्पिरिट गू फैमिली के फर्स्ट यंग मास्टर गू जियांग यानी कि लिंग का बड़ा भाई समन कर पाता था, मगर अब हमारा ये गू लिंग भी इस मार्शल स्पिरिट को समन कर पाता है जिसका नाम स्वॉर्डमैन फॉर्म है और उसकी स्पिरिट इतनी ज़्यादा पावरफुल होती है कि चारों तरफ रोशनी फैल जाती है और इसकी स्पिरिट का नाम होता है मून स्वॉर्ड मार्शल स्पिरिट। और ये कह करके हमें काफ़ी ज़बरदस्त सीन दिखाया जाता है उसकी स्पिरिट की पूरी पावर को। इस चीज़ को देख करके वो डार्क रिवर का बंदा कहता है कि फाइनली तुमने फाइनली तुमने अपनी मार्शल स्पिरिट को समन कर लिया, मगर जैसा कि मैं देख पा रहा हूँ कि तुम अभी तक अपनी मार्शल स्पिरिट पे पूरी तरीके से काबू नहीं कर पाए हो, यानी कि तुम अभी बहुत कच्चे हो। ये कह कर के वो लिंग को देखने लगता है और तभी हम देखते हैं कि लिंग की मार्शल स्पिरिट को देख करके चैंग फैंग कहता है कि मुझे विश्वास नहीं हो रहा है कि इस बंदे के पास मून स्वॉर्ड मार्शल स्पिरिट है, ये काफ़ी ज़्यादा पावरफुल मार्शल स्पिरिट है। ये कह करके वो दोनों और घूर घूर करके उन दोनों की फाइट को देखने लगते हैं। अभी दोंगजुन कहता भाई तूने क्या बोला, ऐसी भी कोई मार्शल स्पिरिट होती है कि मून और स्टार क्या याद करता है। और तभी हम देखते हैं वो डार्क रिवर का बंदा अपनी सारी स्वॉर्ड को वापस बुला के कहता है कि चलो अब तुमसे लड़ने में काफ़ी मज़ा आएगा और तुम इस बार ये मत सोचना कि मैं ज़रा से भी नरमी तुम पर दिखाऊंगा। और वो अपनी स्वॉर्ड से मल्टीपल स्वॉर्ड अटैक उसके ऊपर कर देता है, जिसकी वजह से कई सारी मल्टीपल स्वॉर्ड गोलिंग की ओर जा रही होती है, मगर गोलिंग वहाँ पे खड़ा होता है और जैसे ही वो सारी स्वॉर्ड उसके पास आती हैं वो अपनी मार्शल स्पीड की पावर को यूज़ करके उन सारी की सारी स्वॉर्ड को खड़ा होकर के उन्हें डिस्ट्रॉय कर रहा होता है। तभी डार्क रिवर का बंदा कहता है मानना पड़ेगा तुम इतने दिन से वाइन पी रहे हो मगर तुम काफ़ी स्टेबल होकर के फाइट कर रहे हो सिर्फ अपनी मार्शल स्पीड की वजह से। खैर अब तुमने मुझे मजबूर कर दिया है कि मैं अपने फाइनल मूव को तुम्हारे ऊपर आजमा करके देखूं। ये कह करके वो आसमान में कूद जाता है, जिसकी वजह से गोलिंग की आंखों में एक येलो कलर का ऑरा दिखता है हमें और उसकी आंखों में कुछ हद तक खौफ भी दिख रहा होता है। और जैसे ही हमारा डार्क रिवर का बंदा आसमान में जाता है, गोलिंग भी तैयार हो जाता है और गोलिंग की ओर एक बहुत बड़ी जाइंट सी स्वॉर्ड आ रही होती है, जिसे डॉज करने के लिए गोलिंग भी आसमान में अपनी मार्शल स्पीड के साथ जंप लगाता है। मगर जैसा कि गोलिंग तीन दिनों से वाइन पी रहा होता है, वो ज़्यादा होश में नहीं होता है, इसकी वजह से वो उस डार्क रिवर के अटैक को डॉज नहीं कर पाता है और वो अटैक सीधा उसके चेस्ट में जा कर के लग जाता है और वो सीधा अपने ही पवेलियन के बाहर यानी कि उसके दरवाजे के बाहर जाके गिर जाता है। और तभी वो बड़ी मुश्किल से उठता है और अपने घुटनों के बल आ जाता है। और तभी वो डार्क रिवर का बंदा अपनी स्वॉर्ड को सीधा उसकी ओर पॉइंट कर देता है और कहता है कि मानना पड़ेगा कि तुम भी अपने भाई की तरह पावरफुल हो, मगर मैं तुम्हें बता दूं कि तुम्हारा भाई हमारे साथ अलायंस बनाना चाहता था, इस वजह से मैं यहाँ पे तुम्हारी मदद के लिए आया हूँ। और अगर तुम इस तरीके से वाइन पीते रहे तो तुम भला कैसे अपनी फैमिली को स्टैंड कर पाओगे और तुम्हें कैसे पता चलेगा कि तुम्हारे भाई का कातिल कौन है।
ये सुन करके गोलिंग एकदम हैरान हो जाता है और कहता है क्या मेरे भाई का कत्ल हुआ है? मुझे तो पता था कि वो एक्सीडेंट में लु- कुछ लुटेरों ने उसे मार दिया है। तभी वो बंदा कहता है नहीं, तुम्हारे भाई को साजिश के जरिए उसे जान से मारा गया है, ये फुल प्रूफ प्लान था और तुम्हारे भाई का मर्डर हुआ है। अगर तुम इसी तरीके से वाइन पी करके अपनी लाइफ बर्बाद करोगे तो तुम कुछ भी नहीं पता कर पाओगे। इस बात को सुन करके गोलिंग काफ़ी ज़्यादा शर्मिंदा होता है और कहता है कि मैं कैसे भी करके उस बंदे को ढूंढूंगा। और तभी वो डार्क रिवर का बंदा कहता है कि मैं शायद तुम्हारी इसमें मदद कर सकता हूँ, मगर उसके लिए तुम्हें मानना होगा कि हमारे अलायंस से जुड़ना होगा। तभी गुलिंग कहता है कि मुझे थोड़ा वक्त दें क्योंकि अभी मेरे भाई की डेथ हुई है, मैं थोड़ा वक्त चाहता हूँ। और तभी डार्क रिवर का बंदा अपनी एक स्वॉर्ड को ऊपर करता है और उसकी सारी स्वॉर्ड आकर के जुड़ जाती हैं और एक छतरी का फॉर्म ले लेती है, जैसा कि उसके पास ऑलरेडी एक छतरी थी। सारी की सारी स्वॉर्ड कंबाइन होकर के छतरी का रूप ले लेती हैं। और तभी वो बंदा एक स्वॉर्ड को वहीं पे छोड़ देता है और कहता है कि जब तुम्हारा मूड बदल जाए और तुम इस नशे से बाहर आ जाओ और अपने भाई के गम से बाहर आ जाओ तो इस स्वॉर्ड को अपने पवेलियन के गेट के बाहर रख देना। मैं समझ जाऊंगा कि तुम हमारे ग्रुप से यानी कि डार्क रिवर से जुड़ना चाहते हो और मैं तुरंत तुमसे मिलने आ जाऊंगा। कह करके वो वहां से जाने लगता है। तभी गोलिंग कहता है सीनियर क्या आप मुझे अपना नाम बता सकते हैं? और तभी वो बंदा वहीं पे रुक जाता है और कुछ पल के लिए वहां पे सोचने लगता है और कहता है कि मेरा नाम सु मो यू है और फिलहाल के लिए तुम ये वाइन पीना बंद करो और ये पता करो कि तुम्हारी फैमिली को पूरी तरीके से ख़त्म कौन करना चाहता है, क्योंकि अगर तुमने ये पता नहीं किया तो तुम्हारी पूरी की पूरी फैमिली तबाह हो जाएगी। गुलिंग कहता है सीनियर आपने मुझे काफ़ी अच्छा सुझाव दिया है और मैं इस पर गौर ज़रूर करूँगा और मैं कुछ पल के लिए भटक गया था, उसके लिए मैं आप सबसे माफ़ी चाहता हूँ। और तभी हम देखते हैं वो डार्क रिवर का बंदा यानी कि सु मोयू वहाँ से जाने लगता है और धीरे-धीरे वो हवा में फिर से डिसअपियर हो जाता है। ये देख करके गोलिंग का सर्वेंट सूली कहता है कि आखिर ये बंदा था क्या? फिर वो कहता है कि यंग मास्टर आप ठीक तो हैं? और फिर कहता है यंग मास्टर मैं आपको एक चीज़ बताना भूल गया कि यान फैमिली की यंग लेडी यहाँ पे आ गई है और हमारे थर्ड यानी कि गो फैमिली के थर्ड यंग मास्टर से वो कुछ डील करने के लिए आई है, आप इसके बारे में क्या कहते हैं? और तभी गोलिंग कहता है कि ये सब चीज़ें फ़िलहाल के लिए छोड़ दो क्योंकि मैं अभी फ़िलहाल फ्रेश होने के लिए जा रहा हूँ और मैं इस सारी बातों को बैठ करके विस्तार से सोचूंगा। ये कह करके वो वहाँ से जाने लगता है और तभी शूली कहता है कि यंग मास्टर मुझे यहाँ पे कुछ फिशी यानी कि कुछ गड़बड़ नज़र आ रही है। वो यंग फैमिली की यंग लेडी हमारे थर्ड यंग मास्टर से आखिर मिलने के लिए क्यों आई है? इसमें ज़रूर उन लोगों की कोई चाल होगी। ये कह कर के वो अपने यंग मास्टर की ओर देखने लगता है। तभी गोलिंग कहता है इन सब चीज़ों के बारे में तुम सोचना बंद कर दो क्योंकि अब मैं खुद से ही इन सारी चीज़ों के बारे में पता लगाऊंगा। अभी हम देखते हैं कि दोंगचुन और चैंग फैंग दीवार कूद के वहां से भाग रहे होते हैं, मगर गलती से यहाँ पे दोंगचुन का पैर स्लिप हो जाता है और वो बेचारा ज़मीन पे दिमाग से गिर जाता है और उसकी बम पे काफ़ी ज़्यादा चोट लगती है और वो सहलाते हुए कहता है धत तेरे की, मैं यहाँ पे अच्छे से कूद भी नहीं सकता हूँ, हद होती है। और तभी वो दोनों वहाँ पे बात करते हुए अपने शॉप की ओर जा रहे होते हैं और तभी दोंगजुन कहता है कि यार ये मार्शल आर्टिस्ट आपस में मरते क्यों रहते हैं, क्या बैठ करके आराम से वाइन पी करके बात नहीं कर सकते हैं? मेरी शॉप पे आकर के मैं तो इतनी अच्छी वाइन जो बनाता हूँ। तभी चैंग फैंग कहता है यार तू अपनी वाइन को हर चीज़ में क्यों ले आता है, माना कि तेरी वाइन बहुत अच्छी है मगर ये लोग आपस में पता नहीं क्यों फाइट कर रहे थे। तभी वो लोग के सामने ही सुमियू आके खड़ा हो जाता है, जिसे देख करके उन दोनों की ही हवा टाइट हो जाती है। तभी चैंग फैंग दोंगजुन से कहता है भाई धीरे धीरे यहाँ से खिसकते हैं पीछे के रास्ते से। और वो लोग जैसे ही पलटते हैं वो लोग देखते हैं कि सुमियू की दोनों सर्वेंट भी पीछे खड़ी होती हैं जो कि उसकी डिसाइबल होती हैं और कहती हैं कहाँ भाग रहे हो बच्चू, ऐसे दबे पाँव बिल्ली की तरह। तभी वो दोनों कहते हैं अरे हम कहीं तो भाग नहीं रहे थे, हम तो सिर्फ यहाँ से जा रहे थे। और तभी चैंग फैंग कहता है सीनियर हमने कुछ भी नहीं देखा, प्लीज़ हमें यहाँ से जाने दे, हम तो सिर्फ यहाँ से गुजर रहे थे, हमारी यहाँ पे बस छोटी सी शॉप है और कुछ नहीं। सुमियू की डिसाइबल कहती है मास्टर ये लोग बहुत ही देर से यहाँ पे छुप करके आप लोगों की फाइट को देख रहे थे और हम लोग आपकी फाइट में दखल अंदाजी नहीं करना चाह रहे थे, इसलिए हम वहाँ पे बीच में नहीं आए। तभी दूसरी बंदी कहती है कि मास्टर क्या आप इन लोगों को हमारे हवाले छोड़ सकते हैं, हम इन्हें अच्छा मज़ा चखाएंगे, अगर आप कहें तो हम इन्हें जान से मार देंगे। तभी सुमियू पलटता है और कहता है क्या तुम लोग यहाँ पे किसी मकसद से आए थे? तभी चैंग फैंग कहता है सीनियर सिर्फ हमारी यहाँ पे वाइन शॉप है और कुछ भी नहीं। मगर तभी दोंगजुन कहता है भाई आप लोग गलत समझ रहे हो, हम लोग तो यहाँ से गुजर रहे थे, एक तो मुझे मार्शल आर्ट भी नहीं आती, लड़ना उड़ना भी नहीं आता, प्लीज़ मुझे यहाँ से जाने दो। और तभी सुयुमुयु कहता है कि ठीक है तुम लोग यहाँ से जा सकते हो, मगर तुम लोग जल्द से जल्द ये शहर खाली कर दो। ये बात कहना ही था तभी चैंग फैंग कहता है सीनियर आप जैसा कहेंगे मैं वैसा ही करूँगा। और तभी वो अपने प्यारे से दोस्त दोंगजुन का हाथ पकड़ता है और कहता है भाई जल्दी से यहाँ से निकल, अगर इन लोगों का इरादा बदल गया तो हम दोनों मारे जाएंगे। और तभी हम देखते हैं कि सुमियू के पास उसकी दोनों डिसाइबल आ जाती हैं, कहती हैं मास्टर आपने हम लोगों को इसे मारने क्यों नहीं दिया, ऐसे जाने क्यों दिया? तभी सुमियू कहता है कि वैसे ही हमारे बहुत ज़्यादा दुश्मन बन चुके हैं और मैं नहीं चाहता कि हमारे और भी ज़्यादा दुश्मन बने, खैर इन्हें जाने दो, अभी हमें इस चीज़ पे गौर करना चाहिए, यानी कि यान फैमिली जो यहाँ पे चाल चल रही है और अपने एक अलग ही अलायंस यानी कि ग्रुप बना रही है, उस ग्रुप का हमें भांडा फाश करना होगा और उसका कुछ ना कुछ तो तोड़ निकालना ही होगा, वरना हम सब खतरे में आ जाएंगे। और तभी सीन शिफ्ट होता है, दूर कहीं कुछ लोग कुछ बंदे से फाइट कर रहे होते हैं और उन लोगों को धो रहे होते हैं। और ये जो बंदे होते हैं वो यान फैमिली के मेंबर होते हैं और यान फैमिली के मेंबर वहाँ पे जितने भी बंदे होते हैं उन लोगों को बहुत ही बुरी तरीके से मार रहे होते हैं। ये कुछ लुटेरे होते हैं जो कि यहाँ पे आए होते हैं उनके काफिले को लूटने के लिए, और वो लोग बहुत ही बुरी तरीके से बारी-बारी उन लोगों को धूल चटा रहे होते हैं। पलक झपकते ही वो लोग सबको वहाँ पे मार के गिरा देते हैं और किनारे आकर के रोड के पास खड़े हो जाते हैं और एक बग्गी को ग्रीट करके कहते हैं, यंग लेडी यहाँ पे हमने रास्ता साफ कर दिया है। तभी अंदर से आवाज़ आती है, आखिर ये लोग कौन थे? तभी वो दोनों बंदे कहते हैं कि यंग लेडी ये सिर्फ एक छोटे-मोटे लुटेरों का ग्रुप था और कुछ नहीं, और हमने इन लोगों को बहुत अच्छा सबक सिखा दिया है। और तभी वो यंग लेडी कहती है कि आखिर जो मैंने यहाँ पे अफवाह सुनी है चैंग सैंग सिटी में कि किसी ने लीकर शॉप खोली है और जिसका नाम दोंगचून है, आखिर वो बंदा कौन है? तभी वो वाइट बालों वाला बंदा कहता है सीनियर वो बाई फैमिली का यंग लॉर्ड है। तभी वो लड़की कहती है अच्छा बाई फैमिली का यंग लॉर्ड आखिर यहाँ पे क्या कर रहा है? ज़रूर यहाँ पे कुछ ना कुछ तो ज़रूर खिचड़ी पक रही है और उसे भी यहाँ पे मिसअंडरस्टैंडिंग हो ही जाती है। और यहाँ सीन शिफ्ट होता है और हमें दिखाया जाता है कि चैंग फैंग और दोंगजून वो दोनों बैठ करके वाइन पी रहे होते हैं और तभी चैंग फैंग अपनी वाइन का ग्लास पकड़ के कहता है भाई मेरी आंखों से वो दृश्य नहीं निकल रहा है। तभी चैंग फैंग दोंगजून की ओर देखता है। दोंगजून तो बड़े मज़े से अपनी वाइन के मज़े ले रहा होता है, जैसे यहाँ पे तो कुछ हुआ ही नहीं है। और तभी चैंग फैंग कहता है इसे तो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा है, अब तक अगर हम लोग वहाँ रुके होते तो वो लड़कियाँ हमें जान से मार देती और उन लड़कियों का ऑरा प्रेशर इतना ज़्यादा ख़तरनाक था कि वो लड़कियाँ मेरी नज़रों से अभी भी उधल नहीं हो रही हैं और उनकी फ़ोटो जैसे कि मेरे दिमाग में छप चुकी है और उनका मास्टर उन लोगों से भी ज़्यादा पावरफुल था। खैर उन लोगों ने हमें बख्श दिया तो बेहतर यही होगा कि हम लोग उनके आदेश को मानें और इस सिटी को कल ही खाली करके यहाँ से भाग जाते हैं। क्या कहते हो तुम दोंगजून? मगर यहाँ दोंगजून तो भाई अपनी वाइन के मज़े ले रहा होता है और अपनी ज़िंदगी को चिल कर रहा होता है। तभी चैंग फैंग कहता है भाई मैंने तुमसे कुछ कहा तुझे सुनाई नहीं देता है, मैं क्या कह रहा हूँ, हमें सिटी छोड़नी होगी। ये कहना ही था तभी दोंगजून के गले में वाइन अटक जाती है और वो बेचारा वहां पे खांसने लगता है और कहता है कि तुम्हारा दिमाग तो सही है, इतनी मुश्किल से मैं अपने घर से भाग करके इस वाइन शॉप को खोला हूँ और तुम चाहते हो कि मैं इस वाइन शॉप को बंद कर दूं सिर्फ उन गधों के लिए। मैं ऐसा नहीं करूंगा। और जब तक इस पूरे शहर में दोंगजून के वाइन के चर्चे नहीं हो जाते और उन्हें ये नहीं पता चलता कि मेरी वाइन इस पूरे शहर में सबसे नंबर वन पे है, तब तक मैं इस जगह से नहीं जाऊंगा। मैं तो यहीं बैठ करके अपने वाइन के मज़े लूंगा। और यहाँ पे भाई तू टेंशन ना ले, कुछ नहीं होगा। अगर कोई हमसे लड़ने भी आए ना तो एक दो बोतल वाइन उसे गिफ्ट कर देंगे, वो ऐसे ही चला जाएगा। ये कह करके वो फिर से बैठ जाता है। तभी चैंग फैंग की ये बकवास सुन करके अपने हाथ में रखी हुई एक वाइन की बोतल को देखता है और कहता है क्या ये तो कोई नई वाइन है, तुमने यानी कि फिर से कोई नई वाइन बनाई है। तभी दोंगजून कहता है मैं तो कह ही रहा हूँ कि मेरी वाइन सबसे बेस्ट होती है, इस वाइन का बस मैंने नाम नहीं रखा है, बट ये वाइन है ना ज़बरदस्त। क्या कहता है मेरे भाई एक बार और पैक लगा के देख। और तभी चैंग फैंग एक घूंट और पीता है, पूरी की पूरी बोतल ही साफ कर देता है और कहता है वाकई में ये वाइन का फ्लेवर तो बहुत ही ज़बरदस्त है यार, मुझे मज़ा आ गया इसे पी करके।
और तभी चैंग फैंग को किसी के आने की आहट सुनाई देती है और वो कहता है कि तैयार हो जाओ, कुछ मेहमान यहाँ पे आने वाले हैं। और तभी दो लोगों की एंट्री होती है जो कि यान फैमिली के दोनों सिपाही होते हैं और वो लोग आके कहते हैं कि तुम लोग, और ये गधा हमारा दोंगजुन आगे बढ़ता है और कहता है कि अरे तुम लोग मेरे भाई, तुम लोग फिर से आ गए, मैंने बोला था ना चैंग फैंग ये लोग दोबारा आएंगे, आज जो हम लोग ने नई वाइन बनाई है, बैठ के हम दोनों यानी कि चारों भाई बैठ के पियेंगे, क्या कहते हो। ये कह करके वो गधा उन लोगों के पास जा रहा होता है और चैंग फैंग उसे रोक रहा होता है, मगर दोंगजुन उसकी बात नहीं सुनता है। और तभी एक सिपाही तलवार निकाल के जून के ऊपर अटैक करने के लिए चला जाता है और जैसे ही इस चीज़ को चैंग फैंग देखता है वो तुरंत अपने स्पीयर को उस स्वॉर्ड के बीच में यानी कि दोंगजुन के सर के पास ला करके रख देता है और उसे डॉज करके चैंग फैंग दोंगजुन को फिर से बचा लेता है और वो उस सिपाही को मार के पीछे ढकेल देता है। और यहाँ पे चैंग फैंग और यान फैमिली के उस सिपाही से चैंग फैंग की फाइट होने लगती है और जहाँ पे वो लोग पूरी की पूरी वाइन शॉप को तबाह कर रहे होते हैं और हमारा दोंगजुन किनारे खड़े होकर के वाइन के मज़े ले रहा होता है और इस फाइट को एंजॉय कर रहा होता है। तभी वो सिपाही कहता है कि तुम कोई नॉर्मल कल्टीवेटर नहीं लगते हो मुझे, आखिर तुम हो कौन और हमारी चैंग सैंग सिटी में कर क्या रहे हो। चैंग फैंग कहता है कि हम लोग कितनी बार बता चुके हैं कि हम लोग बाई फैमिली से बिलोंग करते हैं। तभी वो सिपाही कहता है कि तो अगर तुम लोग बाई फैमिली के हो तो तुम लोग यहाँ क्या कर रहे हो। तभी चैंग फैंग कहता है कि तुम ज़्यादा ही बोलते हो। तभी वो सिपाही कहता है यान फैमिली का कि तुम हो कौन। तभी चैंग फैंग कहता है मेरा सरनेम है सी कॉन्ग और मैं एक अनाथ हूँ और मैं अनाथालय में पड़ा बड़ा हूँ और मैं बचपन से लेकर के आज तक सिर्फ मार्शल आर्ट की प्रैक्टिस करते आया हूँ अपने स्पीयर से और इस पूरी दुनिया में मेरा कोई दोस्त है तो वो है दोंगजून। अगर दोंगजून के ऊपर कोई भी अटैक करेगा तो वो मेरा दुश्मन है, यानी कि उसका दुश्मन मेरा दुश्मन। और अगर तुम और कुछ मेरे बारे में जानना चाहते हो तो उसके लिए तुम्हें मुझसे फाइट करनी होगी। और ये कह करके वो उस सिपाही के साथ फाइट करने लगता है और यान फैमिली का सिपाही बहुत मुश्किल से उसके अटैक को डॉज कर पा रहा होता है। तभी चैंग फैंग कहता है अरे मैंने तो अभी तक तुम्हें अपना पूरा नाम भी नहीं बताया। और ये कह करके वो आसमान में जंप लगाता है और ये देख करके सिपाही की तो जान हलक में समा जाती है और कहता है मेरा नाम है she Kong Chang Fang. और ये कह करके अपने स्पीयर से ड्रैगन अटैक करता है और वो ड्रैगन अटैक इतना ज़्यादा खतरनाक होता है कि वो सिपाही की तो पैंट वहाँ पे गीली हो जाती है और उसके साथ में आया हुआ वो मोटू सिपाही तो बेचारा कहीं कोने में दबक के खड़ा होता है और वो जो पतलू सिपाही होता है उसके सामने जैसे ही वो ड्रैगन आ ही रहा होता है वो ये समझ जाता है कि आज तो मैं गया, मेरी मौत तो पक्की है। और तभी उस सिपाही के बीच में एक छोटी सी नाइफ लेकर के उस ड्रैगन अटैक यानी कि उस स्पिरिचुअल अटैक को टॉर्च करने वाला कोई बंदा आ जाता है और वो अटैक वो रास्ते में ही डिस्ट्रॉय करके चैंग फैंग को पीछे ढकेल देता है और चैंग फैंग खुद को गिरने से बचा लेता है। और जैसे ही चैंग फैंग अपनी गर्दन उठा करके उस बंदे को देखता है वो हैरान हो जाता है और यहीं पे हमारा ये एपिसोड ख़त्म हो जाता है। अब मिलते हैं इसके नेक्स्ट एपिसोड में। अगर नेक्स्ट एपिसोड जल्दी देखना चाहते हैं पूरे डिटेल में तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करते हैं और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। और प्लीज़ चैनल पे अगर नए आए हैं तो प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, कमेंट कर दें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि आपके एक कमेंट और एक सब्सक्राइब से हमारा दिन बन जाता है। हम मिलते हैं इसके नेक्स्ट एपिसोड में। Thank you, bye bye, take care. और हाँ, आप मेरी प्लेलिस्ट में जा कर के और भी कई सारे अमेजिंग सी वेब सीरीज़ यानी कि एनिमे सीरीज़ को देख सकते हैं जो कि मैंने अपलोड करके रखी है। आपको वो सीरीज़ भी देखने में काफ़ी मज़ा आएगा क्योंकि वो सीरीज़ भी पूरी तरीके से डिटेल में एक्सप्लेन है। Thank you, bye bye, take care.